हेलो जैन दोस्तों, मैं राहुल सिंह, Rahul WiFi Study में आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत और अभिनंदन करता हूँ। फ्रेंड, जैसा कि आपने थंबनेल को रीड किया होगा, देखा होगा, यूपी ट्रिपल एस ने भी हाल ही में तीन परीक्षाओं को पोस्टपोन किया और एक भर्ती परीक्षा को जो है कैंसिल किया, आपको पता होगा। बीडीओ बीपीओ भर्ती जो है कैंसिल कर दी गई है, जो आपकी बाईस और तीस दिसंबर सन क्रमशः 2018 में परीक्षा कराई गई थी, वो परीक्षा निरस्त की गई। बिल्कुल परीक्षा बिल्कुल ज्वाइनिंग के नज़दीक थे छात्र, लेकिन उनका परीक्षा कैंसिल किया गया। अब यहाँ महत्वपूर्ण चीज़ है कि उसके साथ तीन और भर्ती परीक्षाएँ जो कैंसिल की गई थी, जिसमें से पहला एग्जाम चार अप्रैल को था, इसी आने वाले संडे को था फॉरेस्ट गार्ड का। दूसरा एग्जाम आपका पच्चीस अप्रैल को था बोरिंग टेक्नीशियन का, और तीसरा एग्जाम जो उसमें था आठ मई को था, वो था आपका सहायक संख्या की अधिकारी का। तो लगभग तेरह सौ चौदह सौ पदों के साथ सापेक्ष ये तीनों भर्ती परीक्षाएँ कराई जानी थी, लेकिन आपको पता होगा कारण जो भी था, रीजन जो भी था, आपको बताया गया था कि चार भर्ती एजेंसियों में से दो तीन तो दागी हो चुकी हैं, सिर्फ और सिर्फ एक एजेंसी बची हुई है। तो इसको ध्यान में रखते हुए आयोग ने डिसीजन लिया कि अभी ये परीक्षाएं पोस्टपोन की जाएं, आगे और भी भर्ती एजेंसियों का चयन किया जाएगा जो कि ये परीक्षाएं आयोजित करा सकें। जैसा कि आप लोग जानते हैं, पूरे प्रदेश में जो है अधिसूचना जारी हो चुकी है पंचायत चुनाव को लेकर के। पंचायत चुनाव जैसा कि आप लोग जानते हैं, आपका फर्स्ट फेज का एग्जाम, सॉरी फर्स्ट फेज का जो आपकी चुनाव तिथि है वो पंद्रह अप्रैल से शुरू हो जाएगी, पंद्रह उन्नीस और शायद आपका उनतीस तारीख में जो भी है डेटें, चार डेटें अनाउंस की गई हैं सरकार की तरफ से और निर्वाचन आयोग की तरफ से, इन डेटों में परीक्षाएं कराई जाएंगी। यानी बात किया जाए तो पूरा अप्रैल माह कहीं न कहीं शासन और प्रशासन पूरा बिजी रहेगा जो है चुनाव करवाने, पंचायत चुनाव। तो इस बीच कोई परीक्षा आयोजित किया जाना संभव ही नहीं, नामुमकिन है, है ना। इस चीज़ को लिए आप लोग जान लीजिए, मुश्किल ही नामुमकिन है, परीक्षाएं को आयोजित नहीं की जाएगी। लेकिन यहाँ जो सबसे महत्वपूर्ण चीज़ ये है कि क्या आयोग कोई रिजल्ट जारी कर सकता है? जी हाँ, जी हाँ, खबरें सही मिल रही हैं कि यूपी ट्रिपल एस सी आगामी आने वाले दिनों में, यानी एक हफ्ते के भीतर भीतर अगर बात किया जाए तो आपका कोई ना कोई रिजल्ट यूपी ट्रिपल एस सी के साइट पर देखने को मिल सकता है, जिसमें से ये हो सकता है स्टेनो को लेकर के या फिर जूनियर असिस्टेंट 536 पोस्ट को लेकर के। इन दोनों भर्तियों में से कोई ना कोई रिजल्ट आपको यूपी ट्रिपल एस सी के साइट पर बहुत जल्द देखने को मिलेगा। अब हम बात करेंगे एग्जाम को लेकर के, जो तीन परीक्षाएं आपकी पोस्टपोन की गई हैं, साथ में अन्य जो भर्ती परीक्षाएं चाहे जेई को लेकर के हों या फिर कोई और भर्ती परीक्षा हो, वो परीक्षाएं अब वो लेट जाते हुए दिख रही हैं। पहले परीक्षाएं जो अभी होनी है वो करवानी है, जो तीनों पोस्टपोन हुई हैं। पीईटी को लेकर के चीज़ें कब है कभी कुछ पता नहीं है, क्योंकि अभी ऑनलाइन आवेदन नहीं लिया जा रहा है। ओटीआर के जरिए आपको बहलाने फुसलाने की कोशिश की गई है आयोग की तरफ से। तो आप लोग इस चीज़ को जानते रहिए, आपकी परीक्षाएँ मैं आपको बताना चाहता हूँ, अप्रैल और मई माह में यूपी ट्रिपल एस सी कोई भी लिखित परीक्षा आयोजित नहीं करेगा। जी हाँ, आपको पता होना चाहिए, पंचायत चुनाव के बाद बोर्ड एग्जाम यूपी बोर्ड करवाएगा। और अगर ऐसी स्थितियाँ जिस प्रकार से अभी समूचे देश में बात किया जाए, कोरोना की जो दूसरी लहर चल रही है उसको अगर ध्यान में रखा जाए तो निश्चित तौर पर चीज़ें अगर नंबर ऑफ केसेस लगातार बढ़ते गए तो निश्चित तौर पर चीज़ें बदल सकती हैं, परिस्थितियाँ बदल सकती हैं, स्थितियाँ बदल सकती हैं और भी परीक्षाएं आपकी लेट हो सकती हैं। लेकिन पोस्टपोन परीक्षाएं अभी जो प्राथमिकता है आयोग की करवाने को लेकर के, तो ये खबरें मिल रही है परीक्षा आपकी जून माह से संभवतः कराई जाएं, है ना। जो भी परीक्षाएं पोस्टपोन की गई हैं वो जून माह से आयोग शुरू कर सकता है। तो ये एक इंपॉर्टेंट खबर थी फ्रेंड जो आपकी रिजल्ट को लेकर के थी, शॉर्ट इन्फॉर्मेशन जो खबरें मिल रही थी। अब ये आप मत कहिएगा किसी का कॉपी किया गया है, है ना। जो खबरें मिल गई हैं वो आप तक पहुंचाई गई हैं, है ना। और ये किसी की जो है खबर कॉपी नहीं की गई है, सीधे आयोग से जाकर के हमें जो सूचना मिलती है वो आपको पहुंचाने का कोशिश मैं करता हूं। मैं लखनऊ का ही रहने वाला हूं, ना कि मैं इलाहाबाद या फिर मेरठ या फिर बलिया, आजमगढ़, गोरखपुर, देवरिया का हूँ। मैं सीधे लखनऊ से आया हूँ और लखनऊ से जाकर के जो यूपी ट्रिपल एस सी आपका जानते हैं अधीनस्थ सेवा चयन आयोग लखनऊ में है, और यहाँ से खबरें जो मिल रही हैं वो मैं आप तक पहुँचाने की कोशिश किया हूँ। ओके, इस चीज़ को आप लोग जरूर ध्यान दीजिएगा। तो ठीक है, ऐसे ही अपडेट प्राप्त करने के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकॉन की घंटी प्रेस कर लीजिएगा सबसे पहले अपडेट प्राप्त करने के लिए। मिलते हैं हम ऐसे ही किसी नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।